जय माता दी। दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सकुशल होंगे। आज फिर से मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक और शक्तिशाली totka. इस वीडियो की मदद से आप अपने जीवन में आने वाली प्यार से संबंधित समस्याओं का निवारण कर सकते हैं। आज मैं कह रही हूँ कि इनकार करने वाला इजहार करेगा। जो आपको हमेशा से इनकार करता आया है, वो आज इस वीडियो के बाद आपको इजहार ज़रूर करेगा। जो दूर चला गया है वो वापस लौट कर आ जाएगा, आपके चरणों में गिर जाएगा, आपको सॉरी बोलेगा और जीवन भर आपका बनकर रह जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा vashikaran बताने जा रही हूँ जिससे आप किसी भी इंसान को अपने वश में कर सकते हैं। तो ये vashikaran आपको शुक्रवार के दिन ही करना है। शुक्रवार के दिन आपको अपने मुंह में दो लौंग रखनी है, लेकिन दोस्तों लौंग फूल वाली ही होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस प्रकार आपको दो लौंग लेनी है और दो लौंग को आपको अपने मुंह में रखना है और दिन शुक्रवार होना चाहिए। उन लौंग को पूरे दिन अपने मुंह में रखना है, इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखें। आप उन दोनों लौंग को अपने मुंह से बाहर तभी निकालें जब आपको पानी पीना हो या खाना खाना हो। दोस्तों, इस मंत्र का जाप आपको इक्यावन बार करना है और ये मंत्र है इस प्रकार, ध्यान से सुनिएगा। ओम नमो कामाख्या देवी अमुक नाम अवश्यम करुम करुम स्वाहा। ये वो मंत्र है जिसका उच्चारण आपको इक्यावन बार करना है। एक ही दिन इस लौंग को मुंह में रखने के बाद आप इतने ज्यादा स्ट्रोंग हो जाएंगे कि इसका रिजल्ट आपको अगले ही दिन पता चल जाएगा। इन दोनों लौंग को एक दिन मुंह में रखने के बाद अगले दिन इन लौंग को मुंह से बाहर निकालें और जिसके ऊपर आपको vashikaran करना है उसकी चाय में डालकर या किसी भी खाने के पदार्थ में डालकर उसे खिला दें। इस उपाय का बहुत ही प्रचंड vashikaran होगा। जिस भी व्यक्ति को आप सम्मोहित करना चाहते हैं, ध्यान रखें कि उस वक्त आपको लगातार उस मंत्र का जाप करते रहना है। फिर देखना जहां उस व्यक्ति की वो चाय खत्म हुई या उसने जैसे ही उन लोगों को अपने शरीर के अंदर ग्रहण किया, उसी वक्त vashikaran का जादू उसके सर चढ़कर बोलने लगेगा।
और वो व्यक्ति होगा आपके सीधा वश में। आप केवल इस विधि को अपनाएं। गुरुजी द्वारा बताए गए इस मंत्र का उच्चारण और उपाय को विधि अनुसार आप एक बार अपना कर देखिए, हर एक समस्या यूं चुटकियों में दूर हो जाएगी। आपके जीवन की समस्याएं खुद ब खुद आपसे दूर चली जाएंगी, आपका जीवन खुशहाल बन जाएगा, खुशनुमा बन जाएगा। तो गुरुजी द्वारा बताए गए इस विधि को अपनाएं और अपने जीवन को खुशहाल बनाएं। मैं लेती हूँ आपसे विदा। जय माता दी।